कि देखिएगा जरा जहांचे यह कोशिन इतना तो तुम्हें समझ में आई गया था वही मैंने उसके बाद लिमिट सब्सीटूट करी दी कि देखो जरा इसका स्क्रीन शोट ले लो कोई मुश्किल नहीं है कि बैंग कि हाजी कि प्लीज टेल में अगला कुश्चन देखिएगा अब जरा देखिएगा जरा अगला कुश्चन क्या है अगला कुश्चन है हमारे आस टैंट कुश्चन कहता है इंटिग्रेट 0 से पाई बाई 2 2 log sin x minus log sin 2 x इसको पहले आई माल लिजी let i is equal to 0 to pi by 2 can i write this as log sin square x by property of log clearer भाई power बन जाएगा ये which is equal to 0 to pi by 2 log sin square x upon sin 2 x please tell me clear है यहां तक ये बन जाएगा log sin square x upon 2 sin x cos x ये बन जाएगा 10 x y 2 बोलो जी is that okay अब दोनो limits का sum क्या भाई जरा बताना what is the sum of both the limits pi by 2 0 to pi by 2 I can write this as log 10 pi by 2 minus x upon 2 is that okay please tell me समझ में आरा भाई सबको reply करो भाई please reply हाजी रागाओ adding 1 and 2 0 to pi by 2 log 10 x y 2 plus log 4 x y 2 अब log की property से ये क्या बन जाएगा product में आ जाएगा इन्टो cortex y ये cancel हो जाएगा log 1 by 4 भार आ जाएगा 0 to pi by 2 1 into dx तो ही आ जाएगा अब के पास pi by 2 log 1 by 4 2y is equal to तो i आ जाएगा pi by 4 log 1 by 4 is that okay please reply हाजी हाजी प्लीज रिप्लाई करिए clear है सबको अब भाई मैं जब बीच में बोलता हूँ प्लीज आप रिप्लाई साथ साथ कीजिए गा इसका स्क्रींशोट ले लिजे प्लीज डान हो गया भाई ऑके सी दे नेक्स कोश्चिन माइनस pi by 2 से pi by 2 sine square x बताओ कैसे करेंगे बता सकते हो माइनस pi by 2 से pi by 2 sine square सीधा फिर भी नहीं है देखें question क्या है minus pi by 2 से pi by 2 हमारे पास है sin square x let it be i अब हमने पड़ रखा था अगर f of minus x fx हो जाता था तो minus 8 से लेके a तक fx dx integral क्या बन जाता था भई 2 times 0 to a fx dx यह बनता था भई तो यह क्या आ जाएगा क्योंकि यहाँ पर f of minus x fx आएगा और आपका fx क्या है यहाँ पर sin square x so we will write this as 2 times 0 to pi by 2 sin square x dx अब इसको 1 मालो अब दोनों लिमिट्स का सम क्या है बताओ भई what is the sum of both the limits sin square pi by 2 minus x कितना बन जाएगा यह आप प्लीज साथ साथ सब लोग participate करेंगे भई दोनों को add कर लो adding 1 and 2 तो 2i is equal to 2 0 to pi by 2 sin square x plus cos square x यह sin square x plus cos square x क्या बन जाएगा यह दर यह 2 से 2 cancel हो जाएगा तो आई आपका कितना आना है कि यह वन आ जाएगा ना भाई कि प्लीज टैल मी कि सो आंसर इस प्लीज रिप्लाइब ले लो भाई इसका स्क्रीन शोट डान कि ओकिए कि सीधा नेक्स कोश्यों कि ट्वेल्थ कोश्यों है हमारा ध्यान से देखिया आपकी स्क्रीन को ट्वेल्थ कोश्यों में कहता है इंटिग्रेट जिरो से पाई एक्स दी एक्स अपॉन प्लस साइन एक्स एक बार बोर्ड में भी आ चुका है इसको हमने आई मान लिया let it be one दोनो लिमित का स्म क्या है वह। again we will use the property zero to a f dx zero to a f?」 aừttix zero to a f so apply this property k Have a zero to pi pi minus x upon 1 plus sin pi minus x what is sin pi minus x second quadrant है बताइए जल्दी बोलो भई अगर 1 और 2 को add कर लूँ तो adding 1 and 2 2y is equal to आ जाएगा 0 से pi उपर pi बच जाएगा खाली pi minus x cancel हो जाएगा अब बताओ 1 upon 1 plus sin x का integration कैसे करेंगे बता सकते हूं 1 minus sin अचीक है तो कर लेते हैं यह आजाएगा 1 minus sin x और यह cos square x बन जाएगा अलाग अलाग कर लो इसको हमारे पास आजाएगा pi into 0 to pi sec square x dx माइनस इंटिग्रेशन जीरो से पाई सेक एक्स 10 x इस एट ओके वाट इस इंटिग्रेशन ऑफ सेक स्क्वेर एक्स जीरो से पाई इसका क्या जाएगा sec x 0 से pi अब आपकी परेशन ही शुरू हो जाती यहां से what is the value of 10 pi पता सकते हो जल्दी बोलो 10 pi भी 0 होता है और 10 0 भी 0 होता है और sec pi होता है minus 1 और sec 0 क्या होता है minus 1 हमारे पास यह कितना आ गया 2i is equal to 2 pi और i किसके बराबर आ गया is that okay clear आ सबको please reply हाजी तो screenshot ले डालो इसका done हाजी ओके अगे अगे देखेगा जरा दियांचे नेक्स कुशिन देखेगा क्या है हमारे पास सब minus pi by 2 से pi by 2 sin की power 7x कैसे करेंगे इसको बताए जरा और फंक्चेन है 0 आएगा देखे जरा था तिल कोशिन देखे इसको i मान लिया minus pi by 2 से pi by 2 sin की power 7x हमने क्या पढ़ा था minus a to a fx dx is 0 if f of minus x is equal to minus fx तो fx हमारा sin की power 7x है तो अगर आप यहां लिखेंगे f of minus x तो sin की power 7 of minus x जो बनेगा minus sin 7x minus fx और फंक्चन है so hence this integral is 0 clear भई please tell me इसका screenshot ले लो भई done हाँ जी हो गया बटा ओके 14th question 0 से 2 pi cos की power 5x dx याद हमने एक कराया था question एक और property बताई थी कि अगर आप 0 से 2a fx dx को integrate कर रहे है तो it is 2 times 0 to a fx dx if f of 2a minus x fx है and 0 if f of 2a minus x minus fx है तो i is equal to आ जाएगा 0 से 2 pi पहले हमने यह लगाया आप भी बताओ क्या आएगा यह cosexy आएगा ना अगर यह fx लेता हूं मैं second quadrant है ना please tell me 4th quadrant है तो same आएगा तो यह इसको हम 2 times 0 to pi cos की पार 5x dx कर लिया लेकिन इसी property को जब मैं दुबारा लगाता हूं तो f of pi minus x minus fx आएगा तो property के दूसरी उससे यह integral 0 आजाएगा are you getting it? please tell me clear है बेड़ा सबको please reply इसका screenshot ले लीजिए देखिए आज का last question करा रहा हूं 15th question वो भी देख लीजिए फिर उसके बाद try कर ले ना भाई अब तो तो तुम्हें idea हो गया होगा कैसे कर रहे है question please tell me समझ में आ रहा भाई सबको गीर से पाई बाई बाई टू sin x minus cos x upon 1 plus sin x cos x इसको करना देखे कैसे करेंगे दोनो लिमिट्स का सम क्या है भाई please tell me what is the sum of both the limits pi by 2 sin pi by 2 minus x minus cos pi by 2 minus x upon 1 plus sin pi by 2 minus x cos pi by 2 minus x तो आई आ जाएगा 0 to pi by 2 यह आ जाएगा cos x minus sin x plus 1 plus cos x into sin x अगर मैं दोनों को add कर लू जारा ध्यान से लेगना क्या होगा 1 plus 2 2i तो आएगा ही आएगा sin x minus cos x plus cos x minus sin x उपर सारा कैंसर हो जाएगा please tell me the net answer is 0 clear है भाई please reply clear है सबको हाजी तो यहाँ तक रखिए भाई आज की class के लिए और बाकी ट्राइ करें लीजिएगा ठीक है यह पूरा तो कर लोगे अभी तो इसके जवर्दस question भी कराने मेरे को यार करें भाई ए न मेरे करें लीजिए